नमस्कार, आप सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल में। मैं आचार्य पंकज शास्त्री आपका अपने चैनल पर हार्दिक अभिनंदन करता हूं। उपस्थित हूं सन 2021 के विवाह संस्कार के शुभ मुहूर्तों को लेकर के। इस वीडियो में हम जानेंगे कि सन 2021 में कौन से माह से विवाह संस्कार करना शुभ रहेगा। लेकिन उससे पूर्व मैं आपको यह बता दूं कि विवाह संस्कार के जब भी मुहूर्त निकाले जाते हैं तो राशि के अनुसार निकाले जाते हैं। कौन सी राशि के जातकों के लिए कौन सा माह शुभ है और कौन सी राशि के जातकों के लिए कौन सी तिथियां शुभ हैं, इस आधार पर निकाली जाती है। यहाँ जो हम विवाह संस्कार के शुभ मुहूर्त दे रहे हैं वह बेसिक है, आप इसको बेसिक मान सकते हैं। अर्थात इसमें से यदि आप पूछना चाहते हैं कि आपके लिए ये तिथियां अच्छी हैं या नहीं, तो आप हमसे संपर्क करें। वह अन्य अपने निकटतम जिस भी क्षेत्र से आप जुड़े हुए हैं वहां निकटतम ज्योतिष कार्यालय और ज्योतिषियों, किसी सुयोग्य ज्योतिषी द्वारा आप अपनी राशि के अनुसार विवाह मुहूर्त निकाल सकते हैं। तो आए प्रारंभ करते हैं, बात करेंगे सन 2021 में कौन कौन से शुद्ध एवं शुभ विवाह मुहूर्त है। तो जैसा आप सभी को विदित होगा कि विवाह संस्कार इत्यादि अपने क्षेत्रीय परंपराओं के अनुसार संपन्न होते हैं, लेकिन विवाह संस्कार के लिए हमारे विशेषकर हमारे भारत देश में मुहूर्तों का विशेष वर्णन है, मुहूर्त के अनुसार ही किए जाते हैं। अनेक क्षेत्रों में अनेक अनेक रीति रिवाज हैं, लेकिन कुछ जानने वाली ज्ञातव्य बातें आइए जानते हैं कौन कौन सी वह बातें हैं। सबसे पहली कि विवाह संस्कार का मुहूर्त जब भी निकाला जाता है तो गुरुबल, सूर्यबल, चंद्रबल के अतिरिक्त वर के वर के कुंडली में शुक्र बल को भी देखना पड़ता है। जब भी हमारे ज्योतिष के अनुसार गुरु या शुक्र अस्त होते हैं तो हमारे यहाँ किसी भी प्रकार के शुभ मुहूर्त नहीं बनते, अर्थात तब तक हम कोई भी संस्कार नहीं करते हैं। गत विक्रमी संवत 2077 यानी 2021 को जो शुक्र ग्रह हैं हमारे 8 फरवरी से अस्त हो रहे हैं, जो कि 18 अप्रैल तक अस्त रहेंगे। अर्थात जिनको जैसा कि हम कहते हैं तारा डूबा हुआ है या ग्रह अस्त है, ऐसी स्थिति में फरवरी से लेकर के और 18 अप्रैल तक किसी भी प्रकार के शादी मुहूर्त इत्यादि नहीं है। दूसरी बात, 26 मई को विवाह संस्कार का मुहूर्त है, लेकिन इसी दिन ग्रस्तोदय चंद्र ग्रहण है, अर्थात यह चंद्र ग्रहण तो है, लेकिन संपूर्ण भारतवर्ष में यह दिखाई नहीं देगा, किसी किसी राज्य में दिखाई देगा। जहां जहां यह दिखाई देगा वहां पर विवाह इत्यादि नहीं होंगे, लेकिन जहां यह चंद्र ग्रहण नहीं दिखाई देगा उस स्थान पर यह मुहूर्त ग्राह्य होगा, अर्थात जहां सूतक, शूल, पर्व आदि का विचार नहीं रहेगा वहां हम शादी इत्यादि कर सकते हैं। इसी प्रकार से 10 जून 2021 को कंकण सूर्य ग्रहण है तथा 19 नवंबर 2021 को खंडग्रास चंद्र ग्रहण है। दोनों ग्रहण भी भारत के केवल सुदूर या उत्तर पूर्वी भागों में अल्पकाल के लिए दृष्टिगोचर होंगे। अतएव लगभग संपूर्ण भारत में इनके सूतक वेद आदि का विचार नहीं होगा। अर्थात अगर 10 जून और 19 नवंबर का शादी का मुहूर्त होगा तो आप निसंकोच कर सकते हैं, यदि आपके क्षेत्र में किसी भी प्रकार का सूतक इत्यादि नहीं है। दूस-, तीसरी बात यह है कि चतुर्मास में विवाह इत्यादि, चतुर्मास अर्थात जब से देवशयनी एकादशी होती है और जब तक देवोठनी एकादशी होती है, कई क्षेत्रों में विवाह संस्कार नहीं होते, लेकिन कई क्षेत्रों में होते हैं। ऐसी स्थिति में देशचारास्तवादो विचिन्त्य देशे देशे या स्थितः सैव कार्य। शास्त्र कहता है कि अपने क्षेत्र में जो भी आपकी परंपराएं हैं उसी के अनुसार आप विवाह संस्कार कर सकते हैं। 8 सितंबर से 20 सितंबर तक भाद्रपद शुक्ल पक्ष, सिर्फ 13 दिन का यह पक्ष होगा। ऐसी स्थिति में जो त्रयोदश दिनात्मक पक्ष होता है उस पक्ष में विवाह, मुंडन आदि सभी शुभ कार्य त्यज होते हैं। ऐसे ही 21 सितंबर से लेकर के 6 अक्टूबर तक पितृपक्ष श्राद्ध होंगे, महालय श्राद्ध जिनको कहा जाता है। ऐसी स्थिति में भी शादी इत्यादि नहीं होती हैं। कार्तिक मास 17 अक्टूबर से लेकर के 15 नवंबर तक सौर कार्तिक मास रहेगा। इस समयावधि में केवल पर्वतीय प्रदेशों में ही विवाह इत्यादि शुभ कार्य संपादित होते हैं। तो ये कुछ ज्ञातव्य बातें जो विवाह संस्कार के शुभ मुहूर्तों के लिए। अब आइए जानते हैं शुभ मुहूर्त। तो जनवरी, फरवरी, मार्च के माह में किसी भी प्रकार के शुभ कृत्य नहीं होंगे क्योंकि शुक्र अस्त होंगे, देवगुरु बृहस्पति नीच हैं। ऐसी स्थिति में शुक्र और गुरु बल दोनों ही क्षीण हैं, तो ऐसी स्थिति में किसी प्रकार के शुभ कृत्य नहीं होंगे। सीधा 24 अप्रैल से हमारे वैवाहिक शुभ मुहूर्त प्रारंभ है। तो 24 अप्रैल, 25 अप्रैल, 26 अप्रैल, 27 अप्रैल, 30 अप्रैल, मई में 2 मई, 4 मई, 7 मई, 8 मई, 21 मई, 22 मई, 24 मई, 26 मई, 31 मई, जून के माह में 4 जून, 5 जून, 18 जून, 19 जून, 20 जून, 21 जून, 24 जून, 26 जून, 28 जून, 30 जून, जुलाई के माह में 1 जुलाई, 2 जुलाई, 4 जुलाई, 6 जुलाई, 17 और 18 जुलाई, 21, 22 जुलाई, 23 और 24 जुलाई, 25, 26 और 28 जुलाई, वहीं 30 जुलाई को अगस्त के माह में जिन क्षेत्रों में होते हैं वहां 2 अगस्त, 3 अगस्त, 4 अगस्त, 11 अगस्त, 12 अगस्त, 13 अगस्त और 14 अगस्त, वहीं 18 अगस्त, 20 अगस्त, 22 अगस्त और 30 अगस्त और 31 अगस्त हैं। सितंबर में 1 सितंबर की शादी है। बाकी संपूर्ण सितंबर का माह लगभग किसी भी प्रकार के आवश्यक परिस्थिति हो तभी आप ग्राह्य करें, नहीं तो किसी भी प्रकार से शादी का शुभ मुहूर्त नहीं है। अक्टूबर की बात करें तो 18 अक्टूबर, 19 अक्टूबर, 20 अक्टूबर, 21 अक्टूबर, 23 अक्टूबर, 24 अक्टूबर और 25 अक्टूबर। नवंबर की बात करें तो 1 नवंबर, 8 नवंबर, 11 नवंबर, 12 नवंबर, 20 नवंबर, 21 नवंबर, 28 नवंबर, 29 नवंबर और 30 नवंबर। दिसंबर में 1 दिसंबर, 2 दिसंबर और 6 दिसंबर, 7 दिसंबर, 8 दिसंबर, 11 दिसंबर और 13 दिसंबर। यह संपूर्ण तिथियां हैं। इन तिथियों में भी आपको कई ऐसी स्थितियां आएंगी जब आपकी जन्म राशि के अनुसार तिथि नहीं होगी, तो आप कृपया करके अपने निकटतम किसी सुयोग्य ज्योतिषी द्वारा मुहूर्त निकलवाएं। यह बेसिक तिथियां हैं, इन तिथियों में आप शादी कर सकते हैं। तो आपका जीवन मंगलमय हो, यही हम मंगल कामनाएं करते हैं। नमस्कार। जानकारी अच्छी लगे तो इसको शेयर अवश्य करिएगा और चैनल पर यदि आप नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही इस जानकारी को शेयर अवश्य करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब अवश्य करें। नमस्कार। किसी भी प्रकार की कोई शंका हो तो हमें प्रश्न करें, हम उसका जवाब आपको अवश्य देंगे।